Hello dear students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे nomenclature of organic compounds. Chapter number four है हमारी फर्स्ट ईयर 2ndyearchemistry का। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं फोर्थ चैप्टर को, जिसमें हम डिस्कस करने वाले होंगे basically nomenclature of organic compounds. तो nomenclature क्या होता है? ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो भी दुनिया में मौजूद हैं उनकी नेमिंग करना, उनके, उनको नाम देना, इसे हम कहते हैं nomenclature. तो इस पूरे चैप्टर के अंदर आप न-, सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का सिर्फ nomenclature करना सीखेंगे कि किस तरह से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को नेम देते हैं। और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में डिफरेंट फैमिलीज़ हमारे पास हैं, डिफरेंट ग्रुप्स हैं, और उन सभी को हम डिफरेंट तरह से उनके रूल्स के हिसाब से उनको नेमिंग देना सीखेंगे। तो ये सारा चैप्टर, अ, बेसिकली कोई आपको इसमें रट्टा वगैरह नहीं लगाना, आपको ये कॉन्सेप्चुअल जो है वो टॉपिक्स होंगे इसके अंदर, आपने प्रैक्टिस करनी है सिर्फ, और ये आप इस, इसकी प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं, अ, थोड़ा सा इसको इंट्रोडक्शन करें तो nomenclature का मतलब बेसिकली हमारे पास क्या होगा। There are millions of, uh, millions of types of organic compounds with infinite no possible iso, uh, uh, with infinite number of possible isomers. तो हमारे पास दुनिया के अंदर मिलियंस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं और millions of types of organic compounds हैं। तो अगर हम, अ, किसी भी एक ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर थोड़ा सा भी, थोड़ी सी भी चेंजिंग कर दें एटम्स की, या फिर एक एटम को हटाकर दूसरा एटम लगा दें, तो वो एक नया टाइप बन जाता है ऑर्गेनिक कंपाउंड का। तो मिलियंस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हमारे पास मौजूद हैं और उनके आइसोमर जो होते हैं वो भी बहुत सारे होते हैं, infinite number of possible isomer. अगर हमारे पास, अ, एक कंपाउंड है, उसका हम अल्टरनेटिव एक कंपाउंड बना सकते हैं जिसका, अ, जिसका फार्मूला सेम होगा लेकिन स्ट्रक्चर जो है वो डिफरेंट होगा। तो स्ट्रक्चर के बेसिस पे हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट तरह से कंपाउंड्स बनाए जा सकते हैं। तो जिस तरह से हमारे पास सपोज़ हमारे पास यहाँ पर एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसका फार्मूला हमारे पास है, अ, जिसमें फोर कार्बन है, और इसके अंदर अगर हम हाइड्रोजन को लगाएं तो यहाँ पर कितने हाइड्रोजन होंगे टोटल, अ, यहाँ पर टोटल टेन हाइड्रोजन यहाँ पर हो जाएंगे। तो इस तरह से ये टेन हाइड्रोजन वाला जो है एक कंपाउंड है। अगर हम इसकी थोड़ी सी इसको सीक्वेंस चेंज करें तो यहाँ पर हमारे पास क्या बन जाएगा, एक कार्बन हम नीचे लगा देते हैं तो अब यहाँ पर तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन और यहाँ पर तीन हाइड्रोजन और एक यहाँ पर हाइड्रोजन। ये पूरे अभी भी हाइड्रोजन इसके अंदर कितने होंगे, ये C six, uh, sorry, C four H ten होगा और ये भी सी फोर एच टेन होगा। तो फार्मूला जो है कंपाउंड का वो क्या है, सेम है, लेकिन स्ट्रक्चर जो है वो डिफरेंट हो गया है। फार्मूला सेम है, स्ट्रक्चर डिफरेंट है, इन्हें हम कहते हैं आइसोमर्स। तो ऐसे बहुत सारे एक कंपाउंड के हम, अ, इनफाइनाइट नंबर ऑफ आइसोमर्स बना सकते हैं और इस वजह से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बहुत ही डाइवर्स हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइप्स हो जाते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के, और उनको नेमिंग देना बहुत ही चैलेंजिंग प्रोसेस हो जाता है। They have different functional groups, इनके डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं। फंक्शनल ग्रुप क्या होते हैं ये हम, अ, जो है वो पढ़ेंगे।
आगे देखेंगे फंक्शनल ग्रुप वो होते हैं जो कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को अपनी प्रॉपर्टीज़ दे देते हैं। डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सटीट्यूएंट, इनके अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सटीट्यूएंट होते हैं। वेरिएबल लेंथ होती है इनकी, किसके अंदर पाँच कार्बन है, किसके अंदर दस कार्बन है। ब्रांचेज इनकी डिफरेंट होती हैं और साइक्लिक स्ट्रक्चर इनके डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं। पेंटा पेंटागोन होता है जिसे हम कहते हैं पेंटेन कहते हैं। तो इस तरह से साइक्लोपेंटेन, साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोब्यूटेन, इस तरह से डिफरेंट साइक्लिक स्ट्रक्चर्स ये बनाते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बहुत ही डाइवर्स होते हैं, डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बना रहे होते हैं। Suggesting names for all these compounds in a systematic manner was a great challenge. इन सभी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को, मिलियंस ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को नेमिंग देना, इनके नाम सजेस्ट करना एक बहुत ही बड़ा चैलेंजिंग प्रोसेस था। पहले क्या होता था, ऐसे नाम दिए जाते थे कि किस इंसान ने उसको डिस्कवर किया है और किस जगह पे वो कंपाउंड डिस्कवर हुआ है या किसने बनाया है, उसके बेसिस पे उस कंपाउंड को नाम दे दिया जाता था। लेकिन अब वो बहुत ही ज़्यादा मिलियंस ऑफ कंपाउंड बन चुके हैं, तो वो वाला जो तरीका है वो अब पॉसिबल नहीं है। अब हम ऐसे उस जगह के हिसाब से, उस इंसान के नाम के हिसाब से उन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का नाम नहीं दे सकते। तो वो बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, इसीलिए हमें एक सिस्टमेटिक तरीका चाहिए, सिस्टम एक, एक रूल की तरह चाहिए जो कि पूरी दुनिया के अंदर वो काम करे और आ, हर एक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को वो नाम दे पाए और ऐसे इस तरह से हर एक कंपाउंड का एक यूनिक नाम होना चाहिए। तो ऐसा एक हमें सिस्टम चाहिए था, तो वो एक चैलेंजिंग प्रोसेस था। लेकिन यहाँ पर हमारे पास एक सिस्टम है, आईयूपैक सिस्टम। ये हमारे पास एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसका नाम है IUPAC, International Union of Pure and Applied Chemistry. ये एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने क्या किया, सक्सेसफुल हो गई डेवलप करने में a systematic way for nomenclature of organic compounds. Organic compounds का नेमिंग देने में, उनकी नोमेनक्लेचर बनाने में ये सक्सेसफुल हो गई ये ऑर्गेनाइजेशन, और इसने बहुत ही बड़ा ये चैलेंज पार कर लिया और डिफरेंट इन्होंने रूल्स बनाए जिसकी वजह से हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को नेम दे पाते हैं आज। और आज हम इन्हें ही सीखते हैं इस चैप्टर के अंदर कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के नाम किस तरह से देते हैं, और आप भी जो है वो खुद से इन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के नाम लिख सकते हैं। तो ए, ए, बहुत ही इजी वे में ये हमने यहाँ पर आईयूपैक सिस्टम ने हमें जो है वो एक नेमिंग का तरीका दिया है। तो अब हम एक टॉपिक को डिस्कस करते हैं, Hydrocarbons, और ये Hydrocarbons क्या होते हैं इनको देखते हैं। उसके बाद हम आगे चलेंगे nomenclature की हिस्ट्री और आगे टॉपिक्स पर। तो यहाँ पर organic compounds are made up of carbon and hydrogen. Organic compounds जो है वो ज़्यादातर कार्बन और हाइड्रोजन के बने हुए होते हैं और इन्हें हम कहते हैं Hydrocarbons। तो वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन के बने हुए हैं उन्हें Hydrocarbons कहा जाता है। तो जैसा कि हमने यहाँ पर देखा, ये हमारे पास क्या है, ये दो Hydrocarbons हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या लगा है, इसके अंदर सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन एटम्स हैं। तो ये यहाँ पर मैंने ज़्यादा हाइड्रोजन यहाँ पर लिखे नहीं थे। अब ये क्या है, यहाँ पर ये सिर्फ इसके साथ हाइड्रोजन लगे हैं, तो ये पूरा जो है कंपाउंड क्या कहलाएगा, हाइड्रोकार्बन कहलाएगा। इस तरह से ये दूसरा कंपाउंड भी हमारे पास क्या है, हाइड्रोकार्बन है, क्योंकि इसके अंदर कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड मौजूद है, ये हाइड्रोकार्बन्स कहलाते हैं। एंड इसके साथ साथ इनको क्या होता है, कभी-कभी हमारे पास हाइड्रोजन और कार्बन के साथ दूसरे एलिमेंट्स भी आ जाते हैं, जैसे कि ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर और हेलोजन्स। ये डिफरेंट और एलिमेंट्स इसके अंदर आकर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर ऐड हो जाते हैं और जब भी ये सारे कंपाउंड्स ऐड हो जाते हैं तो इन्हें हम कहते हैं डेरिवेटिव्स ऑफ Hydrocarbons. तो हाइड्रोकार्बन से क्या होता है, यहाँ पर ये बन, ये एलिमेंट ऐड होते हैं और हमारे पास एक कुछ नए कंपाउंड्स बनते हैं जिनके अंदर ये एलिमेंट प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि सल्फर, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये उन कंपाउंड्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं और उन्हें कहा जाता है डेरिवेटिव ऑफ हाइड्रोकार्बन। तो compounds formed by replacing hydrogen atom from a hydrocarbon with an atom और group of atom are called derivative of hydrocarbon. तो अगर किसी हाइड्रोकार्बन में से हाइड्रोजन को रिमूव करके वहाँ पर किसी और एटम या ग्रुप ऑफ एटम को अगर ऐड किया जाए तो उस कंपाउंड को हम कहेंगे डेरिवेटिव ऑफ हाइड्रोकार्बन। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। अब इसमें यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर ये हाइड्रोजन अटैच था पहले, ये कौन सा है, ये C six H, C two H six, ये हमारे पास और जो है वो इथीन है, इथेन है। और इथेन के साथ जब क्लोरीन ऐड किया गया तो यहाँ पर ये बन गया इथाइल क्लोराइड। और यहाँ पर देखें हाइड्रोजन जो है ये रिमूव हो गया, यहाँ पर जो हाइड्रोजन था ये रिमूव हो गया है और यहाँ पर क्लोरीन आकर अटैच हो गया है, तो यहाँ पर ये H C two H five C L बन गया, ये मिथा इथाइल क्लोराइड कहलाता है। तो यहाँ पर ये नया कंपाउंड बन गया और ये कहलाएगा अब डेरिवेटिव ऑफ हाइड्रोकार्बन। तो इस कंपाउंड का ये डेरिवेटिव है। तो इस तरह से जब हाइड्रोजन को रिमूव करके वहाँ पर कोई और एटम या ग्रुप ऑफ एटम ऐड किया जाता है तो उसे हम डेरिवेटिव ऑफ हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और उसके अंदर वो हमारे पास जो है वो जो एटम हम ऐड कर रहे हैं उसे हम फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। तो यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप वो होते हैं जो कि अपनी प्रॉपर्टीज़ उस कंपाउंड के अंदर ऐड कर देते हैं। Organic compounds are categorized into families and each family having functional group and similar properties. Organic compounds जो है वो फैमिलीज़ के अंदर क्लासीफाई किया गया है, मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को फैमिलीज़ के अंदर रखा गया है और वो फैमिलीज़ जो है वो हर एक फैमिली का अलग फंक्शनल ग्रुप होता है। उस फैमिली, फैमिली के जो भी मेंबर्स होंगे उन मेंबर्स के पास वो सेम फंक्शनल ग्रुप मौजूद होगा और उनकी तकरीबन प्रॉपर्टीज़ सेम होती हैं। तो फैमिली एक क्या होती है, फैमिली के अंदर सेम फंक्शनल ग्रुप और सेम प्रॉपर्टीज़ वाले मेंबर्स जो है वो पाए जाते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर हमारे पास आप देखें तो नीचे हमारे पास फैमिलीज़ दो लिखी हुई हैं, लाइक अल्कोहल फैमिली। हमारे पास अल्कोहल जो फैमिली होगी उसका फंक्शनल ग्रुप है ओ एच, ये हाइड्रोक्सी ग्रुप जो है ये हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है अल्कोहल फैमिली का। और अगर आप अल्कोहल फैमिली का कोई भी मेंबर देखें तो उसके अंदर ये ओ एच जो है वो लास्ट के अंदर प्रेजेंट होगा। तो मतलब अल्कोहल फैमिली का ओ एच जो है वो फंक्शनल ग्रुप है और ये सभी मेंबर्स के पास मौजूद होगा इस फैमिली के अंदर।
दूसरी फैमिली है amine family. Amine amine family के अंदर इसका जो फंक्शनल ग्रुप है वो है एन एच टू और ये एन एच टू उन सभी मेंबर्स के पास मौजूद होगा जो कि इस अमाइन फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। अब हम यहाँ पर बेसिक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को देख लेते हैं कि बेसिक हमारे पास तीन फैमिलीज़ हैं जो कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर यूज़ होती हैं। तीन तरह के Hydrocarbons हमारे पास हैं। Compounds are named on the basis of carbon atom present in them. यहाँ पर हमारे पास जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं उनकी तीन फैमिलीज़ यहाँ पर लिखी हुई हैं। एक है अल्केन फैमिली, एक है अल्कीन फैमिली और एक है अल्काइन फैमिली। इन फैमिलीज़ में क्या होगा, जो आ, कार्बन कार्बन होंगे उनके बीच में सिंगल बॉन्ड मौजूद होगा और साथ में हाइड्रोजन जो है एटम प्रेजेंट होंगे। तो ये हमारे पास कहलाती हैं तीन फैमिलीज़। और इन फैमिलीज़ के जो भी मेंबर्स होंगे, जो भी कंपाउंड्स होंगे, वो उन सारे कंपाउंड्स के अंदर जो है वो कुछ ना कुछ कार्बन एटम्स प्रेजेंट होंगे। अब ये कार्बन एटम्स के हिसाब से इनके हम नाम लिखते हैं। जैसे कि किसी के अंदर एक कार्बन है तो उसे हम कहते हैं मेथ। मेथ का मतलब है ये फर्स्ट नाम आएगा उसका, और ये नाम जो है वो उस हर एक उस कंपाउंड के अंदर आएगा जिसके अंदर एक कार्बन मौजूद है। अगर किसी कंपाउंड के अंदर दो कार्बन हैं तो उसे हम कहेंगे एथ, और अगर तीन कार्बन है तो उसे हम प्रॉप कहेंगे। फोर कार्बन है तो ब्यूट, और फाइव के फाइव के लिए है पेंट, सिक्स के लिए हेक्स, सेवन के लिए हेप्ट, एट के लिए ऑक्ट, नॉन के लिए नॉन, नाइन के लिए और टेन के लिए है डेक, इलेवन के लिए अनडेक और ट्वेल्व के लिए डूडेक। तो इतने आपने याद रखने हैं कि ये सारे जो है वो ये, ये नाम हमारे पास तब आते हैं जब हमारे इतने कार्बन प्रेजेंट हो। अगर चार कार्बन किसी कंपाउंड के अंदर प्रेजेंट है तो उसके उस, उसके लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे ब्यूट। तो ये आपको याद रखने हैं ये प्रीफिक्स, और ये हर उस कंपाउंड के अंदर आएंगे जिसके अंदर कार्बन मौजूद है। तो सभी Hydrocarbons के अंदर ये यूज़ होने वाले नाम हैं। अब अगर आप यहाँ पर देखें तो हमारे पास क्या है, अल्केन फैमिली है। अल्केन फैमिली हम उस फैमिली को कहते हैं जिसके अंदर कार्बन और कार्बन के बीच में क्या हो, सिंगल बॉन्ड मौजूद हो। तो अगर हमारे पास एक कार्बन है तो उसके साथ क्या होगा, यहाँ पर चार हाइड्रोजन लगे होंगे और उसे हम एक कार्बन वाले को मैथ कहेंगे, और वो अगर अल्केन होगा, सिंगल बॉन्ड होगा तो उसे हम एन से शो करते हैं। एन क्या होता है, ये हमारे पास जो है वो एक प्रीफिक्स सफिक्स होता है जो कि यूज़ होता है सारे अल्केन के लिए जिनके पास सिर्फ सिंगल बॉन्ड मौजूद है। और इनका अगर आप जनरल फार्मूला देखें तो अल्केन का जो जनरल फार्मूला है वो हमारे पास क्या है, वो है सी एन एच टू एन और प्लस टू। तो ये इसका जनरल फार्मूला है। और इससे आप क्या करेंगे, यहाँ पर एन जो है ये कार्बन का नंबर है, यहाँ पर एन आप पुट कर देंगे तो आप किसी भी मेंबर का जो है वो फार्मूला निकाल सकते हैं। तो अगर आपको यहाँ पर प्रॉप, प्रॉप जो प्रोपेन है इसका फार्मूला निकालना है तो आप क्या करेंगे, एन की जगह पे रख देंगे थ्री, क्योंकि प्रॉप के अंदर थ्री कार्बन होते हैं तो एन आप थ्री रख देंगे। और हाइड्रोजन कितने होंगे, यहाँ पर सी एन सी थ्री हो जाएगा और।
तो इसका फार्मूला हो जाएगा सी थ्री एच सिक्स, तो sorry C three H eight हो जाएगा हमारे पास इसका फार्मूला। तो ये हमारे पास प्रोपेन का फार्मूला होगा। और अब देखें सब के अंदर यही एक कार्बन वाले के अंदर मैथ, दो कार्बन वाले के अंदर एथ, थ्री कार्बन वाले के अंदर प्रेप, प्रॉप जो है वो ब्यूट, पेंट, हेक्स, हेप्ट, ये सारे लगे हुए हैं। और सफिक्स के अंदर ये जो है लास्ट के अंदर जो वर्ड्स आ रहे हैं इन्हें हम सफिक्स कहते हैं। तो सफिक्स के अंदर सारे एन आ रहे हैं, एन सब के सब के अंदर एन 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 जो है वो लगा हुआ है। तो इसका मतलब है ये सारे क्या हैं, अल्केन हैं और इनके अंदर सभी के अंदर सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट होगा। अगर आप किसी भी एक का स्ट्रक्चर बनाएं, सपोज़ हम यहाँ पर जो है वो एक पेंटेन ले लेते हैं जो कि फाइव कार्बन वाला एक कंपाउंड है। तो अगर हम पेंटेन को ले लें तो इसके अंदर क्या होगा, पाँच कार्बन होंगे। यहाँ पर आपको जो है वो सबसे पहले स्केलेटर बनाना है जिसके अंदर पाँच कार्बन मौजूद होंगे। तो यहाँ पर पाँच कार्बन होंगे और अब हम इसके अंदर हाइड्रोजन जो है वो यहाँ पर पुट कर देंगे। तो यहाँ पर ये हाइड्रोजन इसके अंदर मौजूद होंगे। हर कार्बन के पास जो है वो चार बॉन्ड आपने सेटिस्फाई करने हैं यहाँ पर। तो देखें हर कार्बन के पास यहाँ पर कितने बॉन्ड लगे हुए हैं, चार बॉन्ड हैं जिसके अंदर बीच वाले कार्बन के अंदर दो दो हाइड्रोजन हैं, जबकि लास्ट वाले कार्बन के अंदर तीन हाइड्रोजन मौजूद हैं और बाकी बीच वाले के अंदर दो दो हाइड्रोजन मौजूद हैं। ये पूरा जो स्ट्रक्चर है इसके अंदर आप अगर आप देखेंगे तो सी फाइव और एच जो है वो आपके पास कितने होंगे, ट्वेल्व हो जाएंगे। तो अगर आप इस पर जनरल फार्मूले से इसका जो है वो फार्मूला निकाल निकालना चाहें तो जनरल फार्मूला क्या है, सी एन एच हमारे पास टू एन है, C N H two N plus two है, ये अल्केन का जनरल फार्मूला है। और इसके अंदर से अगर आप इसका जो है वो फार्मूला निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, कितने कार्बन है इसके अंदर, पाँच कार्बन है, तो आप सी फाइव पुट कर देंगे। एन की जगह पर यहाँ पर भी पाँच लगाएंगे तो फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा, टेन और प्लस टू ट्वेल्व हो जाएगा। तो सी और H twelve, C five H twelve, ये हमारे पास फार्मूला होगा पेंटेन का। तो इस तरह से किसी भी कंपाउंड का आप स्ट्रक्चर और उसका फार्मूला जो है वो इस जनरल फार्मूले से निकाल सकते हैं। उसके बाद ये हमारे पास सारे आ गए हैं methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane, undecane और डोडेकेन। ये सारे कंपाउंड्स क्या हैं, अल्केन हैं। उसके बाद आते हैं अल्कीन पे। अल्कीन के अंदर क्या होता है, जब कोई भी एक बॉन्ड जो है वो डबल बॉन्ड आ जाए तो उसे हम अल्कीन कहते हैं। तो किसी भी कंपाउंड के अंदर जो है वो दो कार्बन के बीच में एक डबल बॉन्ड आ जाए तो उसे हम अल्कीन कहते हैं। सपोज़ यहाँ पर एक दो कार्बन वाला एक कंपाउंड है, इसके अंदर क्या है, दो कार्बन के बीच में एक डबल बॉन्ड आ गया है। तो अब यहाँ पर हाइड्रोजन कितने आएंगे, यहाँ पर दो हाइड्रोजन आएंगे और इस साइड पे भी हमारे पास दो हाइड्रोजन आएंगे। तो ये जो कंपाउंड है ये हमारे पास डबल बॉन्ड वाला है, इसे हम कहते हैं अल्कीन। और दो कार्बन वाला है तो इसे हम कहते हैं एथ। तो एथ जो है वो दो कार्बन के लिए यूज़ होता है और ईन यहाँ पर सफिक्स लग जाएगा और ये इथीन बन जाएगा। तो ये कंपाउंड क्या है, इथीन है। और यहाँ पर इथीन जो है ये फर्स्ट कंपाउंड है हमारे पास अल्कीन के अंदर। तो पहला होगा इथीन, दूसरा तीन कार्बन वाला प्रोपीन, फोर कार्बन वाला जो होगा वो ब्यूटीन और फाइव कार्बन वाला pentene, hexene, heptene, octene, nonane, decene और अनडीकीन। तो इस तरह से ये कंपाउंड्स हमारे पास बनेंगे जो सारे अल्कीन होंगे। और अगर अल्कीन का आप जनरल फार्मूला देखें तो अल्कीन का जनरल फार्मूला होगा हमारे पास C N H two N और माइनस एच टू एन, बस C N H two N, ये जो है अल्कीन का जनरल फार्मूला है। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो इसका फार्मूला क्या होगा, सी टू यहाँ पर है, दो कार्बन है, सी टू और एच यहाँ पर कितने, फोर हैं, तो यहाँ पर ये हमारे पास जनरल फार्मूला में अंदर आ जाएगा। अगर आप प्रोपेन का देखें तो यहाँ पर C N H two N ये फार्मूला आप अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, आपके पास प्रोपेन के अंदर तीन कार्बन होते हैं तो आप सी के अंदर थ्री लगा देंगे। एच की जगह पर आप कितने रखेंगे, टू इंटू थ्री, एन का मतलब है यहाँ पर कितने, थ्री कार्बन है तो टू इंटू थ्री ये सिक्स हो जाएंगे, तो सी थ्री एच सिक्स ये प्रोपीन का फार्मूला है। तो प्रोपीन आप कैसे यहाँ पर देखेंगे, ये हमारे पास प्रोपीन है तीन कार्बन वाला, इसका फार्मूला क्या होगा, सी थ्री एच सिक्स। तो उसके बाद ब्यूटीन, पेंटीन, हेक्सीन, हेप्टीन, ये सारे जो है वो अल्कीन्स हैं। उसके बाद अल्काइन को देखें तो अल्काइन के अंदर क्या होगा, इथाइन और प्रोपाइन, ब्यूटाइन, इसके अंदर तीन कार्बन होते हैं। तो अगर आप तीन कार्बन किसी भी दो कार्बन के बीच में तीन जो है वो बॉन्ड आ जाएं, ट्रिपल बॉन्ड आ जाएं, सॉरी ट्रिपल बॉन्ड अगर किसी के पास आ जाएं तो उसे हम कहते हैं ये क्या है, अल्काइन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक अल्काइन है जिसके अंदर दो कार्बन के बीच में एक ट्रिपल बॉन्ड मौजूद है। तो ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पर मौजूद है और लास्ट में हमारे पास एक एक जो है वो इसके अंदर क्या होगा, हाइड्रोजन होगा। तो इसका ये हमारे पास कहलाता है अल्काइन। और ये कौन सा अल्काइन है, दो कार्बन वाला अल्काइन है, तो इसे हम कहते हैं इथाइन। तो ये इथाइन है हमारे पास। और इसका जो हमारे पास अल्काइंस का जनरल फार्मूला होता है वो क्या होता है, C N H H two N H two N minus two होता है। तो ये इनका जनरल फार्मूला है। और जनरल फार्मूले से अगर आप किसी भी कंपाउंड का फार्मूला निकालना चाहें तो हमारे पास कैसे होगा, हमारे पास हम निकाल लेते हैं पेंटीन का। तो पेंटीन के अंदर कार्बन फाइव होते हैं, इनका जनरल फार्मूला क्या है, C N H two N minus two. और कार्बन फाइव होते हैं पेंटीन के अंदर, पेंटाइन के अंदर, तो यहाँ पर कितने, C five H two into five कितने हो जाएंगे, टेन और माइनस टू एट, तो ये हमारे पास एच एट हो जाएंगे, सी फाइव एच एट, ये पेंटाइन का फार्मूला है। तो इस तरह से आप किसी भी कंपाउंड का फार्मूला जो है वो निकाल सकते हैं इसमें से। और ये हमारे पास कंपाउंड्स कौन से हैं, ethyne, propyne, butyne, pentyne, hexyne, heptyne, इन सभी के अंदर एक जो है वो ट्रिपल बॉन्ड आएगा, किसी न किसी दो कार्बन के बीच में एक ट्रिपल बॉन्ड लाजमी मौजूद होगा। अगर आप प्रोपाइन का स्ट्रक्चर बनाना चाहें तो क्या होगा, प्रोपाइन के अंदर हम जो है वो यहाँ ऐसे ही जनरली बना देते हैं। ये हमारे पास तीन कार्बन है और यहाँ पर एक हाइड्रोजन लग जाएगा और इसके अंदर कोई भी हाइड्रोजन नहीं होगा, इसके चारों बॉन्ड जो है वो सेटिस्फाई हैं और यहाँ पर हमारे पास तीन हाइड्रोजन मौजूद होंगे। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये हमारे पास किसका है, प्रोपाइन का है, जिसके अंदर दो कार्बन के बीच में एक एक जो है ट्रिपल बॉन्ड मौजूद है। ये ये कौन सा है, प्रोपाइन है। तो इस तरह इस तरह से आप किसी भी कंपाउंड का स्ट्रक्चर बना सकते हैं। और ये जो है ये दस बीस ये जो नाम है ये आपने सारे याद करने, क्योंकि इन्हीं पे सारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बेस करती है। आगे के जो भी nomenclature आप पढ़ेंगे जिसमें फंक्शनल ग्रुप्स आते हैं वो सारी nomenclature इन पे ही बेस करती है। तो ये सबसे पहले आपने याद कर लेने। और नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे हिस्ट्री ऑफ nomenclature। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।